एक Kashmiri student पर Delhi में तेज़ धार हथियार से हमला किया गया है। और आपको बता दें कि ये बड़ी खबर इस वक्त Delhi से निकलकर सामने आ रही है, जहां पर कश्मीर से ताल्लुक़ रखने वाली एक नर्सिंग स्टूडेंट के साथ ये मामला पेश आया है। और आपको बता दें कि ये मामला उस वक्त पेश आया जब auto-driver के साथ इसका झगड़ा हुआ और ये झगड़ा किराए को लेकर हुआ और किराए को लेकर auto-driver ने इस पर तेज़ धार हथियार से हमला कर दिया। और आपको बता दें कि इस नर्सिंग स्टूडेंट की उम्र 22 साल बताई जा रही है और इसका ताल्लुक वादी कश्मीर से है। और जब एक auto-driver के साथ इसकी बहस हुई किराए को लेकर, उसी दौरान जो है auto-driver ने इस पर तेज़धार हथियार से जो है वो हमला कर दिया, जिसके बाद इसे अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां पर अब इसका इलाज व मुआलजा चल रहा है। और आपको बता दें कि ये गुज़िश्ता कल का मामला है जो साउथ ईस्ट Delhi में पेश आया है। और इस इस खातून, इस स्टूडेंट की जो पहचान है वो महरीन रियाज के नाम पर हुई है और ये एक नर्सिंग की स्टूडेंट है। फ़िलहाल एक प्राइवेट अस्पताल में इसका इलाज व मुआलजा चल रहा है, जहां पर इससे जो है वो एडमिट किया गया है। और आपको ये भी बता दें कि ये नूर नगर में पीजी एकोमोडेशन में रह रही थी और आपको बता दें कि इसने एक ऑटो रिक्शा लिया जो सीसी मार्केट एनएफसी जा रही थी। जब ये वहाँ पर पहुँची, सीसी मार्केट जब ये पहुँची तो ऑटो रिक्शा का जो ड्राइवर था उसके साथ किराए को लेकर इसकी कुछ बहस हुई और इसी बहस के बीच auto-driver ने एक तेज़ धार हथियार से इस पर हमला कर दिया। और साथ ही साथ आपको ये भी बता दें कि जब इस पर हमला किया गया तो उसके फौरी बाद जो है इसे अस्पताल मुंतकिल किया गया। और आपको बता दें कि इससे इसके एब्डोमेन, लोअर एब्डोमेन में जो है राइट साइड पर काफ़ी ज़्यादा इंजरीज आई हैं, ये बुरी तरह से जो है वो ज़ख्मी हुई है। और उसके बाद इस, इसने जो है एक पुलिस कंप्लेंट करवाई। इस हवाले से पुलिस ने एक एफआईआर जो है वो रजिस्टर कर दी गई है। आईपीसी एट एक IPC and at NFC police station में जो है ये एफआईआर जो है वो रजिस्टर की गई है और इस हवाले से जो है वो तहकीकात लगातार जारी है। बहरहाल ये मामला कल शाम आठ बजकर तीस मिनट के करीब जो है वो पेश आया है और उसके तकरीबन पाँच घंटे बाद जो है इसे प्राइवेट अस्पताल अस्पताल में जो है वो पहुंचाया गया है, जहां पर अब इसका इलाज व मुआलजा चल रहा है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि एक खातून पर इस auto-driver ने इस तरह से हमला क्यों किया और ख़ासकर इस खातून की अगर हम बात करें, इस लड़की की अगर हम बात करें, इसका ताल्लुक वादी कश्मीर से है और एक नर्सिंग की स्टूडेंट है। Delhi में जो है ये एक पीजी एकोमोडेशन में रह रही थी। जब इसने सीसी मार्केट जाना चाहा, शाहीन बाग से सीसी मार्केट जब इसने जाना चाहा तो सीसी मार्केट पहुंचकर जो है auto-driver के साथ किराए को लेकर जो है इसकी बहस हुई और इसी बहस के बीच जो है इस पर हमला किया गया, तेज़धार हथियार से हमला किया गया, जिसके बाद ये बुरी तरह से ज़ख्मी है और अब अस्पताल में इसका इलाज व मुआलजा किया जा रहा है। ये कोई पहला वाक़या नहीं है कि जम्मू व कश्मीर के स्टूडेंट्स के साथ बैरून रियासतों में इस तरह का मामला पेश आया हो।
इससे पहले भी आपने कई बार देखा होगा कि जम्मू कश्मीर के जो स्टूडेंट्स हैं, उन्हें बाहर जो है वो हकारत भरी निगाहों से देखा जाता है और इसी बीच जो है आज फिर से एक फीमेल स्टूडेंट को जो है वो निशाना बनाया गया, उस पर जो है वो हमला किया गया और हमला भी एक ऑटो रिक्शा ड्राइवर की जानिब से किया गया। सिर्फ किराए को लेकर जब इनकी बहस हुई तो इसी बीच जो है ऑटो रिक्शा ड्राइवर ने इस पर हमला कर दिया। बहरहाल एएनआई की रिपोर्ट के मुताबिक ये खबर मैं आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहा था कि एक फिर से जो है एक घिनौना मामला जो है वो पेश आया है Delhi में, जहां पर एक Kashmiri female student पर तेज़धार हथियार से हमला किया गया है। आपकी क्या राय है, आप भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। तब तक के लिए आप बने रहिए Enquirer Today के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।